आपका अपना चैनल Subu n sonu में आप सभी का स्वागत है। आज मैं मेरा वीडियो में basant panchmi के बारे में कुछ जानकारी देने वाली हूँ कि कब है और इसकी पूजा कैसे करें, पूजा करने से क्या लाभ होता है और विद्यार्थियों के लिए इसका क्या महत्व है, सारी जानकारी देने वाली हूँ। तो आप अंत तक मेरा वीडियो देखते रहिए। अच्छा लगे तो मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो basant panchmi माघ मास में आता है। हर माघ मास, हर साल माघ मास के जो शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को basant panchmi के रूप से मनाया जाता है। आप लोग जानते हैं कि हर महीने में दो पक्ष आती है, तो पहले कृष्ण पक्ष और बाद में शुक्ल पक्ष। तो शुक्ल पक्ष के जो पंचमी तिथि है वो है यानी माघ मास के, उसको basant panchmi के रूप से हम मानेंगे। तो इस बार basant panchmi ये शनिवार को है। तो पाँच जनवरी, पाँच February और शनिवार को है। तो basant panchmi के दिन क्या करना चाहिए? तो basant panchmi माँ सरस्वती का दिन है, यानी माँ सरस्वती उस दिन प्रकट हुए थे, उनका जन्म दिवस है वो, इसीलिए उन्हें पूजा करना चाहिए उस दिन। और माँ सरस्वती विद्यादात्री हैं, यानी विद्या प्रदान करने वाली माता हैं। बाकी जो देवियाँ हैं कोई शक्ति रूप में रहते हैं, कोई जैसे लक्ष्मी रूप में रहते हैं, माँ लक्ष्मी जैसे लक्ष्मी प्रदान करने वाली हैं, दे दुर्गा देवी जैसे शक्ति देते हैं। तो अलग-अलग जो माताएँ देवियाँ हैं, अलग-अलग जो रूप में हम पूजा करते हैं। तो माँ सरस्वती जो है विद्या दात्री हैं, विद्या प्रदान करने वाली हैं और साल भर में उन, उनकी एक ही दिन, इस दिन ही पूजा होती है। तो इस दिन उनकी पूजा जरूर करनी चाहिए। पूजा अर्चना उन्हें बिठाकर, जैसे आप तस्वीर होगा तो ठीक है, नहीं तो तस्वीर आप खरीद कर लिए आइए, छोटा सा तस्वीर माँ सरस्वती जी का, और मंदिर में आप रख के उनकी उस दिन पूजा करिए। तो पूजा का कोई बड़ा विधि नहीं है कि लंबे आकार में कुछ विशेष ऐसा है नहीं कि आप नहीं कर सकेंगे। सिंपल तरीके से आप उनकी पूजा करिए और साल भर भी आप मंदिर में उनकी तस्वीर रखें तो भी कोई उसमें कोई आपत्ति नहीं है। जैसे आप तस्वीर लिया या फिर उनकी तस्वीर उठाकर आप नहीं रखें, तस्वीर लाकर उनकी उस दिन तो जो कुछ पूजा करेंगे, उसके बाद मंदिर में जो बाकी देवा देवियाँ की पूजा करते हैं आप, उनकी भी करिए। तो इस दिन क्या और कैसे पूजा करना चाहिए? उन्हें पीले रंग ज़्यादा मतलब पसंद है। तो आप उनको पीला वस्त्र और पीले फूल चढ़ाइए और ख़ुद भी पीले वस्त्र यदि पहनकर पूजा करेंगे तो अच्छी बात है, और नहीं तो उसमें कोई नहीं है, आप कुछ भी पहन सकती हैं। पर उन्हें आप जल से स्नान करा के फूल, धूप, दीप आरती करिए। और जैसे कि उन्हें वो विद्यादात्री हैं तो आप उनके पास इस दिन basant panchmi के दिन अपने जो भी विद्यार्थी हैं आपके घर में, जैसे आप पूजा कर रहे हैं तो आपकी संतान तो ये छोटे बच्चे होंगे तो वो तो जानेंगे नहीं कुछ भी तो उनकी किताब लाकर माँ सरस्वती जी के पास में रखिए। कलम भी रखिए और साथ में माँ सरस्वती जी के साथ में वो किताब का भी आप पूजा करिए तो उसमें बच्चे भी पढ़ाई में आगे रहेंगे और उनका मन लगा रहेगा। जैसे आजकल के बच्चे लोगों का मन नहीं लगता है पढ़ाई में तो उनका मन एकाग्रचित रहेगा, पढ़ाई में मन लगेगा। और माँ सरस्वती जी से यही विनती करना है इस दिन कि मेरे बच्चे लोगों का पढ़ाई में मन लगे। और बच्चे लोगों को भी यही शिक्षा देनी चाहिए कि ये एक दिन ही है जो माँ सरस्वती जी का पूजा ज़रूर करना चाहिए। साल भर अपन कितना भी बिज़ी लाइफस्टाइल है, उनको याद ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि विद्या के बिना तो कुछ भी नहीं है। अपन आजकल जो मोबाइल चलाते हैं, कंप्यूटर चलाते हैं, वो सब भी तो ये विद्या का फल ही तो है। अपन को कुछ इंग्लिश नहीं आएगी या फिर कुछ भी हम कुछ एजुकेटेड नहीं रहेंगे तो क्या ये सब हम कर सकेंगे, कंप्यूटर चला सकेंगे? नहीं। तो ये सब विद्या का ही तो परिणाम है कि हम इतना आगे बढ़ रहे हैं। टेक्नोलॉजी जो इतना आगे बढ़ा है, वो सब एजुकेशन के बदौलत तो है ही। तो इसलिए विद्या का बहुत महत्व है और आगे तो और भी महत्व रहेगा। तो इसलिए बच्चों को हमेशा यही आप लोग सिखाइए कि माँ सरस्वती को हमेशा याद करते रहेंगे। ये सरस्वती पूजा के दिन तो उन्हें ज़रूर याद करेंगे। तो आप वैसे करिए। और बड़े बच्चे हैं तो बड़े बच्चों लोगों को साथ में आप पूजा कराइए। आप पूजा कर रहे हैं तो साथ में उन्हें भी लाइए कि तुम लोग भी पूजा करो। तो इस विधि से पूजा करिए। और इसमें कोई बताते हैं कि कलश स्थापना करना चाहिए, जो अष्टदल कमल से पूजा करें, तो देखिए मेरा यही राय है कि माँ सरस्वती जी का आप लोग कलश स्थापना की जो व्यवस्था है वो कर सकते हैं, लेकिन मैं तो यही कहूँगी आप नहीं भी करें तो भी आप सिंपल आकार में भी, सिंपल वे से भी पूजा करेंगे तो भी बहुत है। तो भोग राग विशेष जो आरती उनकी है और उनका जो मंत्र है, छोटी मोटी मंत्र है, आप उनके उस दिन आप ले लीजिए और अच्छे से रहिए। उस दिन विद्या का कहीं भी अपमान नहीं करना चाहिए। जैसे कहीं भी कागज़ का टुकड़ा भी पड़ा है तो उसको उठाकर आप रखिए और ठोकर नहीं लगाए कोई भी किताब कलम आदि को, इस टाइप के आप करिए। तो आज के लिए इतना ही। और जानकारी के लिए मेरा और वीडियो देखते रहिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब करिए।